नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको भी दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच खेला गया आईपीएल 2024 का सोलहवां मुकाबला और सबसे रोमांचक मुकाबला पसंद आया हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। जी हां दोस्तों, इस वीडियो का लाइक टारगेट 20 लाइक रखा गया, तो दोस्तों ईमानदारी से वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों आईपीएल 2024 के सोलहवें और सबसे रोमांचक मुकाबले में एक बार फिर से ऋषभ पंत की दिल्ली कैपिटल्स और श्रेयस अय्यर की कोलकाता नाइट राइडर्स मैदान पर उतरते हैं। वहीं दोस्तों इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला करते हैं। वहीं दोस्तों KKR को पहले बल्लेबाजी करने को कहा गया। दोस्तों कोलकाता की ओर से पारी की शुरुआत करने के लिए मैदान पर फिलिप सॉल्ट और सुनील नारायण उतरते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही दोनों ही बल्लेबाज मैदान पर आते हैं, शुरुआत से ही कोलकाता को ताबड़तोड़ अंदाज में शुरुआत दिलाते हुए दिखाई देते हैं। वहीं पर दोस्तों दिल्ली की ओर से खलील अहमद को पहला ओवर दिया जाता है और पहले ही गेंद पर फिलिप सॉल्ट चौके के साथ पारी की शुरुआत करते हुए दिखाई देते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस जिम्मेदारी के साथ दोनों ही बल्लेबाजों को मैदान पर भेजा जाता है वो ठीक उसी अंदाज में खेलते हुए दिखाई देते हैं। शुरुआती ओवर में फिलिप सॉल्ट के बल्ले से दिल्ली कैपिटल्स पर पूरी तरह से हावी होते हुए दिखाई देते हैं और दोस्तों फिलिप सॉल्ट जो है लगातार छक्कों की बरसात करते हुए दिखाई देते हैं। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ जो है सुनील नारायण भी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं और अब दोनों ही बल्लेबाजों के बीच जो है साठ रनों की ओपनिंग पार्टनरशिप बना लेती है। लेकिन फिर दोस्तों पारी का तीसरा ओवर लेकर आए एनरिक नोकिया ने फिलिप सॉल्ट को ट्रिस्टन स्टब्स के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। वहीं दोस्तों फिलिप सॉल्ट जो है 18 रन बनाकर आउट हो जाते हैं और फिलिप सॉल्ट के आउट होने के बाद अब कोलकाता नाइट राइडर्स के पारी को संभालने के लिए मैदान पर अनुकूल रॉय आते हैं। लेकिन दोस्तों दूसरे छोर से सुनील नारायण का बल्ला रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। जी हाँ दोस्तों, सुनील नारायण जो है दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाजों के ऊपर पूरी तरह से धावा खोलते हुए छक्कों चौकों की बरसात करते हुए दिखाई देते हैं। दोस्तों विकेट गिरने के बावजूद सुनील नारायण जो है वो पूरी दबाव में नहीं खेलते हैं और दोस्तों बिल्कुल फ्री माइंड से खेलते हुए दिल्ली के गेंदबाजों पर पूरी तरह से प्रहार करते हुए दिखाई देते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों अनुकूल रॉय भी गजब की बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं और अब दोनों ही बल्लेबाज क्रीज पर पूरी तरह से सेट हो जाते हैं और दिल्ली को इस मैच में पूरी तरह से पीछे धकेल देते हैं। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही बल्लेबाजों के बीच 104 रनों की शानदार पार्टनरशिप देखने को मिल जाता है। दोनों ही बल्लेबाजों ने मिलकर टीम के स्कोर को 132 रन तक पहुंचा देते हैं। लेकिन दोस्तों तभी खतरनाक रूप में बल्लेबाजी कर रहे सुनील नारायण मिचेल मार्श के हाथों पैट कमिंस की गेंद पर कैच आउट हो जाते हैं।
और दोस्तों सुनील नारायण जो है उनचालीस गेंद खेलकर ताबड़तोड़ अंदाज में पचासी रनों की शानदार पारी खेलते हुए आउट हो जाते हैं। वहीं दोस्तों सुनील नारायण के आउट होने के बाद अब एक और खतरनाक बल्लेबाज एंड्रे रसल मैदान पर पारी की शुरुआत करने के लिए उतरते हैं। और दोस्तों एंड्रे रसल और सुनील अनुकूल रॉय जो है अब रन बनाते हुए दिखाई देते हैं। रॉय और रसल के बीच एक महत्वपूर्ण साझेदारी देखने को मिलता है और ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता के रनगति को एकदम से आगे बढ़ा देते हैं। लेकिन दोस्तों इस साझेदारी को नोकिया ने रॉय का विकेट लेकर तोड़ देते हैं। और अब दोस्तों एक तरफ से सुनील एंड्रे रसल जो है खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं। अब तक वो उनचास रन बना चुके थे और ताबड़तोड़ अंदाज में छक्कों चौकों की बरसात कर रहे थे। और अब मैदान पर श्रेयस अय्यर आते हैं। वहीं पर दोस्तों 18 रन के स्कोर पर ही श्रेयस अय्यर जल्द ही पवेलियन लौट जाते हैं। और अब दोस्तों दिल्ली के गेंदबाज कोलकाता के बल्लेबाजों पर पूरी तरह से दबाव बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी दोस्तों एंड्रे रसल का साथ निभाने के लिए खतरनाक रिंकू सिंह मैदान पर आते हैं और आते ही मन खतरनाक रूप में बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देते हैं। और अब दोस्तों दबाव बनने की बजाय उल्टे देसी के गेंदबाजों पर दबाव बन जाता है। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही बल्लेबाज जो है एंड्रे रसल और रिंकू सिंह ताबड़तोड़ अंदाज में दिल्ली के गेंदबाजों की कुटाई करते हुए दिखाई देते हैं। दोनों ही बल्लेबाज एक बार फिर से दिल्ली के गेंदबाजों पर खूब जोर छक्को चौको लगाना शुरू कर देते हैं। और दोस्तों कोलकाता की टीम पूरे 20 ओवर खेलते हुए आईपीएल इतिहास के तीसरे सबसे बड़े स्कोर को खड़ा कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, कोलकाता की टीम ने पूरे 20 ओवर खेलते हुए दो सौ बहत्तर रन बना लेते हैं, जो कि आईपीएल इतिहास का तीसरा सबसे बड़ा स्कोर होता है। दोस्तों इस पहाड़ जैसे लक्ष्य का पीछा करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स की ओर से काफ़ी खराब शुरुआत देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, 33 रन के स्कोर पर ही दिल्ली कैपिटल्स के चार विकेट गिर जाते हैं और लगातार अंतराल पर विकेट गिरने के बाद दिल्ली कैपिटल्स पूरी तरह से दबाव महसूस करते हैं। जी हाँ दोस्तों, पारी की शुरुआत करने आए वार्नर 18 रन बनाकर आउट हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों पृथ्वी शॉ भी 10 रन के स्कोर पर ही पवेलियन के रास्ता को नाप लेते हैं। और दोस्तों उसके बाद जो है कोलकाता के गेंदबाजों का कहर टूटता है। जी हाँ दोस्तों, मिचेल मार्श और अभिषेक पोरेल भी केवल गोल्डन डक पर ही आउट होकर पवेलियन लौट जाते हैं। और दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की ओर से मुश्किलें बढ़ती जा रही थी, लेकिन दोस्तों उसके बाद जो है पारी की संभालने के लिए ऋषभ पंत और ट्रिस्टन स्टब्स क्रीज पर मौजूद थे। और यहाँ पर दोस्तों दोनों ही बल्लेबाजों के बीच एक अच्छी साझेदारी देखने को मिल जाता है। दोनों ही बल्लेबाजों ने सैंतालीस गेंद में ताबड़तोड़ अंदाज में खेलते हुए तिरानवे रनों की पार्टनरशिप कर लेते हैं और दिल्ली के एक बार फिर से मैच में वापसी करते हैं और जो है कोलकाता के गेंदबाजों के ऊपर पूरी तरह से दबाव को हटा देते हैं, दबाव बनाए हुए रखते हैं। और दोस्तों 55 रन के स्कोर पर ऋषभ पंत जो है आउट हो जाते हैं। ऋषभ पंत के आउट होने के बाद एक बार फिर से टीम पूरी तरह से लड़खड़ाती हुई दिखाई देती है। जी हाँ दोस्तों, इस विशाल कई लक्ष्य का पीछा करने उतरी जो है 138 रन के स्कोर पर जो ऋषभ पंत अपना विकेट गंवा देते हैं और कप्तान के विकेट गिरने के बाद जो है दिल्ली की टीम पूरी तरह से लड़खड़ाती हुई दिखाई देते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ से दिल्ली कैपिटल्स को जीत के लिए 41 बॉल पर 14 रनों की आवश्यकता थी, लेकिन दोस्तों तभी अक्षर पटेल बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आते हैं और ट्रिस्टन स्टब्स और अक्षर पटेल अब पारी को शुरुआत करने की जिम्मेदारी लेते हैं। लेकिन दोस्तों वहीं पर अक्षर पटेल जो है जीरो रन के स्कोर पर ही पवेलियन की ओर लौट जाते हैं और एक बार फिर से दोस्तों कोलकाता की गेंदबाज जो है दिल्ली के बल्लेबाजों पर कहर बनकर टूट पड़ते हैं। एक तरफ से जहां ट्रिस्टन स्टब्स अच्छे बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे, वहीं पर दोस्तों अक्षर पटेल और बाकी बल्लेबाज जो है आउट के ऊपर आउट होते जा रहे थे। ट्रिस्टन स्टब्स अब तक बयालीस रन बना चुके थे, हालांकि वह इस पारी को लंबे तक समय तक नहीं टिका पाते हैं और वह भी जल्द ही पवेलियन की ओर लौट जाते हैं। इस प्रकार से दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स इस मुकाबले को एक बड़े रनों के अंतर से हार जाती है। वहीं पर दोस्तों इस हार के बाद दिल्ली कैपिटल्स को पॉइंट्स टेबल में काफ़ी तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई देता है, जो कि दिल्ली कैपिटल्स के लिए अच्छी साइन नहीं होती है। पिछले मुकाबलों में जीत कर आए दिल्ली कैपिटल्स अपने जीत के लगातार को नहीं बढ़ा पाती है और इस मुकाबलों में भी उस जीत दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ता है।